C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक 21 तरह तरह के ख़ानदान, सफ़ा नंबर एक सौ सैंतीस। बोलो भी कितने? आओ सब मिलकर एक खेल खेलें। इस खेल को तुम ज़रूर जानते होगे। सब बच्चे एक दायरे में खड़े हो जाएँ। एक बच्ची दायरे के दरमियान में खड़ी होकर कोई ताल बजाए। जब तक ताल बजता रहे, तब तक सब दायरे में भागते रहें। ताल बजाने वाली बच्ची अचानक ताल यानी धुन रोककर कोई भी छोटा नंबर जैसे पाँच, चार, दो ज़ोर से पुकारे। ताल रुकने पर जो नंबर पुकारा गया है उतने ही बच्चे मिलकर अपना अपना ग्रुप बनाएँगे। जो बच्चे किसी भी ग्रुप में शामिल नहीं हो पाए वो खेल से बाहर हो जाएँगे। ये खेल तब तक जारी रहेगा जब तक सिर्फ दो बच्चे दायरे में ना रह जाएँ। आओ अब खेल के बारे में कुछ और बातें करें। जब तुम सही तादाद के ग्रुप में शामिल हो गए तो तुम्हें कैसा लगा? क्यों? अगर तुम किसी गिरोह में शामिल ना हो पाए तो तुम्हें कैसा लगा? क्यों? क्या तुम्हें लोगों के साथ रहना पसंद है? तुम किन-किन के साथ ज़्यादा रहना पसंद करते हो? अगर तुम्हें हमेशा अकेले ही रहना पड़े तो तुम्हें कैसा लगेगा? बोलो भाई कितने? खेल में धुन बजाने और नंबर पुकारने का काम कोई भी कर सकता है। बच्चों की तादाद के मुताबिक पुकारे जाने वाले अदद को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। सफ़ा नंबर 138। हम सब अकेले ना रहकर और लोगों के साथ रहना पसंद करते हैं। हम सब किसी न किसी ग्रुप से जुड़कर जीते हैं। चलो देखते हैं एक ऐसे ग्रुप को। गुरलीन, नागराजन और उनके बच्चे तान्या और समर। यहाँ उनके ख़ानदान की तस्वीर दिखाई गई है। इन लोगों का आपस में एक दूसरे से क्या रिश्ता है? जो तस्वीर तुमने देखी है उसमें दिखाए गए लोग एक ही ख़ानदान के अफराद हैं। ऐसे ख़ानदानों की तस्वीरें या फ़ोटो हम कई बार देखते हैं। हम ऐसे ख़ानदान कहाँ-कहाँ देखते हैं? क्या सभी ख़ानदान ऐसे ही होते हैं? आओ अब कुछ ख़ानदानों के बारे में पढ़ें।
सीतम्मा। सीतम्मा एक छोटे शहर गुंटूर में अपने पुश्तैनी मकान में रहती है। नीचे मकान में दादा दादी, छोटे चाचा और फूफी रहते हैं। पहली मंजिल के एक हिस्से में सीतम्मा अपने वालिद, वालदा और छोटी बहन गीतम्मा के साथ रहती है। दूसरे हिस्से में उसके ताया और उनके तीनों बच्चे रहते हैं। कुछ महीनों पहले ही उनकी ताई की मौत हो गई थी। अपने ख़ानदान से मुतालिक बात के दौरान सबक चार में हुई गुफ्तगू को जहन में रखना मुनासिब होगा। क्लास में मौजूद बच्चों के ख़ानदानों के अंदाज़े रिहाइश में तनवू से सबक की शुरुआत की जा सकती है। सफ़ा नंबर एक सौ उनतालीस। इस सफ़े की बाईं जानिब सीतम्मा अपनी बहन गीतम्मा के बाल बना रही है। उसके बड़े चचा और नई चची छत पर बने हुए एक कमरे में रहते हैं। उनकी नई नई शादी हुई है। रात को खाने से पहले सीतम्मा की माँ सब बच्चों को पढ़ाती हैं। सबका खाना निचली मंजिल पर बावर्ची खाने में एक साथ पकता है। सबकी कोशिश होती है कि रात का खाना सब मिलकर खाएँ। आजकल रात में ताया की छोटी लड़की सीतम्मा की माँ के पास ही सोती है। सुबह सीतम्मा उसे स्कूल के लिए तैयार करती है। सीतम्मा के ख़ानदान में कौन कौन लोग हैं और मुख्तलिफ़ लोगों का आपस में क्या रिश्ता है? पिछले साल इस ख़ानदान में क्या क्या तब्दीलियाँ आई हैं? तारा, सबक की बाईं जानिब एक तस्वीर दी गई है, जहाँ साहिल किनारे एक ख़ातून और एक शख्स एक बच्ची के साथ चहलकदमी कर रहे हैं। तारा अपनी अम्मा और नानी के साथ चेन्नई में रहती है। उसकी अम्मा मीनाक्षी ने शादी नहीं की और तारा को गोद लिया है। मीनाक्षी सुबह दफ्तर जाती है और शाम को घर आती है। स्कूल से लौटने के बाद तारा की देखभाल उसके नाना करते हैं। वो उसे खाना खिलाते हैं, स्कूल का काम करने में मदद करते हैं और उसके साथ खेलते भी हैं। छुट्टियों में वो तीनों दूर घूमने निकल जाते हैं, खूब मज़े करते हैं। सफ़ा नंबर 140। कभी कभी तारा की खाला, खालू और उनके बच्चे भी आ जाते हैं। तब वो सब मिलकर खूब खेलते हैं और गपशप करते हैं। तारा की देखभाल कौन करता है, कैसे? खानदान के लोग मिलजुल कर क्या क्या करते हैं?
सारा और हबीब। इस सफ़े की दाईं जानिब सारा, हबीब और उनके वालिद की तस्वीर दिखाई गई है। सारा और हबीब शहर में रहते हैं। दोनों नौकरी करते हैं। हबीब सरकारी दफ्तर में क्लर्क है और सारा स्कूल में पढ़ाती है। हबीब के अब्बू रिटायर हो चुके हैं और उनके साथ रहते हैं। शाम को तीनों साथ बैठकर टीवी देखते हैं या ताश खेलते हैं। अब्बू को सबके साथ टीवी देखने में मज़ा आता है। टीवी देखने के साथ साथ बहस जो होती है। छुट्टी के दिन पड़ोस के बच्चे उनके घर आ जाते हैं। खूब रौनक रहती है। उधम मचाते हैं। ये तीनों कभी कोई खेल खेलते हैं, कभी घूमने के लिए बाहर चले जाते हैं और कभी नाटक या फ़िल्म देखने निकल जाते हैं। इस खानदान में कौन कौन है? अब्बू को सबके साथ टीवी देखने में ज़्यादा मज़ा आता है। क्यों? इस खानदान के लोग कैसे तफरीह करते हैं? तोताराम। तोताराम अपने वालिद, चचा और चचाजाद भाइयों के साथ मुंबई की एक बस्ती में रहता है। तोताराम और उसके भाई मुंबई पढ़ने के लिए आए हैं। सफ़ा नंबर 141 उनके वालिद और चचा यहाँ काम करते हैं। घर का सब काम सभी मिलजुल कर करते हैं। तोताराम के चचा के हाथ का खाना सभी को बहुत पसंद है। उसके वालिद खरीदारी का सारा काम संभालते हैं। वो दोनों जितने पैसे कमाते हैं, उसका कुछ हिस्सा वो गाँव में तोताराम के दादा को भेजते हैं। तोताराम की माँ, दादा, दादी, चची और छोटे भाई बहन गाँव में अपने पुश्तैनी घर में रहते हैं। तोताराम साल में एक बार गाँव जाता है। सफ़े की बाईं जानिब तोताराम की तस्वीर दिखाई गई है। उसको अपनी माँ की बहुत याद आती है। वो उसे लंबे लंबे खत लिखता है। तोताराम के ख़ानदान के अफराद एक दूसरे से राब्ता कैसे कायम रखते हैं? तोताराम के ख़ानदान में कौन से लोग शहर में रहते हैं और कौन से गाँव में रहते हैं? क्यों? कृष्णा और कावेरी। कृष्णा और कावेरी अपने वालिद के साथ रहती हैं। सुबह तैयार होकर तीनों एक साथ घर से निकलते हैं। कृष्णा कावेरी को स्कूल पहुंचाकर कॉलेज जाता है। उनके वालिद दिन भर दुकान में मसरूफ़ रहते हैं। दोपहर में कावेरी स्कूल से लौटकर आती है और घर का ताला खोलती है। वो अक्सर कृष्णा का इंतज़ार करती है।
सफ़े की बाईं जानिब कावेरी की तस्वीर दिखाई गई है। सफ़ा नंबर 142 कॉलेज से आने के बाद कृष्णा और कावेरी दोनों मिलकर खाना खाते हैं। स्कूल का काम करने के बाद कावेरी खेलने बाहर जाती है। वापसी पर भाई के साथ कभी कैरम खेलती है या कभी टेलीविज़न देखती है। वालिद साहब जब आ जाते हैं, तब तीनों मिलकर खाना पकाते हैं और साथ में खाते हैं। छुट्टियों में कावेरी अपनी माँ के पास रहने जाती है। कृष्णा भी कुछ दिन वहीं माँ के पास रहता है, लेकिन उसे अपने घर में ही रहना पसंद है। उसकी सारी चीज़ें और वालिद जो यहाँ हैं। कृष्णा अपनी बहन का ख्याल कैसे रखता है? ख़ानदान में क्या क्या काम मिलजुल कर किए जाते हैं? तुमने कुछ ख़ानदानों के बारे में पढ़ा, कुछ सवालों पर गुफ्तगू भी की। ख़ानदान क्या है? ख़ानदान कैसे कैसे होते हैं? अब तक इस बारे में तुमने अपनी राय कायम कर ली होगी। ख़ानदान में क्या क्या होता है? मुंदरजा ज़ैल जुमलों में से जो ख़ानदानों में होता है, उन पर सही का निशान लगाओ। एक ख़ानदान के लोग अक्सर एक दूसरे जैसे दिखाई देते हैं। ख़ानदान के लोगों को एक दूसरे से बहुत प्यार होता है। किसी ख़ानदान में पैदा होने से या उसके किसी फ़र्द के साथ शादी होने से हम उस ख़ानदान का हिस्सा बन जाते हैं। ख़ानदान के लोग अक्सर एक घर में साथ साथ रहते हैं। ख़ानदान के बड़े लोग अपने ख़ानदान के लिए पैसे कमाते हैं। सबक में कुछ ख़ानदानों के बारे में बताया गया है। इनके अलावा भी कई तरह के ख़ानदान होते हैं। इस तनवु को समझने के लिए बच्चों से उनके ख़ानदानों के बारे में गुफ्तगू की जा सकती है। सफ़ा नंबर 143 ख़ानदान के लोगों का आपस में झगड़ा हो, तब भी सभी साथ रहते हैं। ख़ानदान में बच्चों और बूढ़ों की देखभाल होती है। अपने ख़ानदान की कुछ और बातें सोचो और खाली जगह में लिखो। सीतम्मा के ख़ानदान का शिजरा। क्या तुम ख़ानदान का तसव्वुर एक पेड़ की शक्ल में कर सकते हो? यहाँ सीतम्मा के ख़ानदान का शिजरा दिया गया है। इस सफ़े पर एक चार्ट दिया गया है, जिसकी दाईं जानिब दो खाने हैं। पहले खाने में दादा, दूसरे खाने में दादी लिखा हुआ है। इन दोनों खानों के बीच में एक लकीर है।
उस लकीर के बीच में से एक लकीर नीचे की तरफ आती है और यहाँ वो मुख्तलिफ खानों में बट जाती है। पहले खाने में छोटे चचा, दूसरे खाने में फुप्पी, तीसरे खाने में बड़े चचा, चौथे खाने में बड़ी चची, पांचवें खाने में ताया, छठे खाने में ताई, सातवें खाने में बाप और आठवें खाने में माँ। माँ के खाने के ऊपर सफ़े की बाईं जानिब दो खाने दिए गए हैं, जहाँ नाना और नानी लिखा है। बाप और माँ के खाने के दरमियान एक लकीर है। इस लकीर से दो और खाने जुड़ते हैं। पहले खाने में है सीतम्मा और गीतम्मा। ताया और ताई के खाने के नीचे भी तीन खाने दिए गए हैं जो कि खाली हैं। अब तुम अपने ख़ानदान का शिजरा अपनी कॉपी में बनाओ। इसके लिए अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों की मदद लो। इस काम के लिए तुम्हें सीतम्मा के ख़ानदान के शिजरे से भी मदद मिल सकती है। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का इक्कीसवां सबक तरह तरह के ख़ानदान यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.